नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel सक्सेस मंत्रा में। आज हम पढ़ेंगे बायोलॉजी की most important questions part two. पिछले पार्ट में भी हम 50 क्वेश्चन कंप्लीट कर चुके थे और हम इसमें भी 50 क्वेश्चन देखेंगे। आगे की भी हम बायोलॉजी से रिलेटेड आपके लिए पार्टों के रूप में क्वेश्चन लाते रहेंगे। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन, फलों का अध्ययन कहलाता है। फलों का अध्ययन क्या कहलाता है? फिनोलॉजी कहलाता है, पोमोलॉजी, एगेस्ट्रोलॉजी, एंथ्रोलॉजी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पोमोलॉजी, फलों का अध्ययन कहलाता है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखेंगे, द्विनाम पद्धति के प्रतिपालक हैं डार्विन हैं, थियोफ्रेस्टस हैं, लीनियस हैं या हिप्पोक्रेटस हैं। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा कैरोलस लीनियस। इनका पूरा नाम है कैरोलस लीनियस। और जो हिप्पोक्रेटस हैं वो आपके क्या हैं? वो हैं आपके जो चिकित्सा विज्ञान है उसके जनक होते हैं। और जो थियोफ्रेस्टस हैं वो हैं आपके वनस्पति विज्ञान के जनक। क्वेश्चन नंबर 52 देखते हैं, जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? रॉबर्ट कोच ने, लुइस पास्चर ने, ल्यूवेन हॉक ने या रॉबर्ट हुक ने? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ल्यूवेन हॉक, एंटोनी वॉन ल्यूवेन हॉक ने। और जो रॉबर्ट हुक हैं इन्होंने की थी कोशिका की खोज सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में, ठीक है। और जो लुइस पास्चर हैं इन्होंने की थी दूध के पाश्चराइजेशन की खोज, ठीक है। तो इसका जो आंसर बन जाएगा क्या बन जाएगा? जीवाणु की खोज किसने की थी? ल्यूवेन हॉक ने, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 53, जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते क्या कहलाते हैं? ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, आवृतबीजी या अनावृतबीजी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनावृतबीजी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, जीवाणुओं की साधारण आकृति क्या होती है? सर्पिल होती है, गोल होती है, क्षणरूपी होती है या कौमा रूपी होती है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्षणरूपी होती है। क्वेश्चन नंबर 55 देखेंगे, जो जीवाणु आकार में सबसे छोटे होते हैं क्या कहलाते हैं? वाइब्रियो, गोलाणु, दंडाणु या स्पाइरिला। तो इसका जो आंसर हो जाएगा option number B, option number B गोलाणु, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर 56, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? यानी कि ऐसा कौन सा रोग है जो बैक्टीरिया से होता है? पीलिया होता है, तपेदिक होता है, चेचक होता है या ये सभी बैक्टीरिया से होते हैं? तो जो आपका आंसर है 56 का ऑप्शन नंबर बी, तपेदित, तपेदित जो है पीलिया, तपेदित है, यह किससे होता है? बैक्टीरिया से होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 57, मानव की आंत में पाया जाने वाला जीवाणु है। ऐसा कौन सा जीवाणु है जो मानव की आंत में पाया जाता है? Escherichia coli, corona bacterium, Vibrio cholerae, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, Escherichia coli.
ठीक है, यह मानव की आंत में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट देखेंगे, एंटीबायोटिक अधिकांशतः पाए जाते हैं आवृत बीजियों में, कवकों में, विषाणुओं में या जीवाणुओं में। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जीवाणुओं में। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? वायरस के कारण होता है, बैक्टीरिया के कारण होता है, निमेटोड के कारण होता है या प्रोटोजोआ के कारण होता है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बैक्टीरिया के कारण होता है। क्योंकि जो दूध होता है दूध में पाया जाता है लैक्टिक लैक्टस बैक्टीरिया पाया जाता है, इसी के कारण यह दूध खट्टा होता है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु संक्रमण के कारण होता है? जो जीवाणुओं से होता है, पेचिश होता है, दमा होता है, कुष्ठ होता है या ये सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो कुष्ठ रोग है यह जीवाणु के संक्रमण के कारण होता है। सर्वप्रथम विषाणु की खोज किसने की थी? आइवानोवस्की ने, एडवर्ड जेनर ने, लीनियस ने या स्मिथ ने? तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, आइवानोवस्की ने सर्वप्रथम विषाणु की खोज की थी। ठीक है, किसकी खोज की थी? विषाणु की। और जीवाणु की की थी एंटोनी वॉन ल्यूवेनहॉक ने। और जो आपके लीनियस हैं इन्होंने द्विनाम पद्धति प्रतिपादित की थी। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर, चेचक के लिए टीके का विकास किसने किया था? चेचक के लिए टीके का विकास किसने किया था? मिलस्टीन ने, एडवर्ड जेनर ने, लुइस पाश्चर ने या इनमें से कोई नहीं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जो एडवर्ड जेनर थे इन्होंने चेचक के टीके का विकास किया था या बनाया था। ठीक है, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फाइव, दूध के दही के रूप में जमने का कारण है लैक्टोबैसिलस, माइक्रोबैक्टीरियम, खमीर या इनमें से कोई नहीं। तो हमने अभी बताया था कि जो दूध में खट्टापन पाया जाता है वह लैक्टिक अम्ल के कारण, यानी वो लैक्टिक अम्ल के कारण पाया जाता है और उसमें जो जीवाणु होता है लैक्टिक लैक्टोबैसिलस। तो इसका जो आंसर हो जाएगा option number A, lactobacillus. Question number sixty six देखेंगे, निम्न में से कौन स्वपोषी होता है? शैवाल होता है, विषाणु होता है, कवक होता है या प्रोटोजोआ होता है। स्वपोषी मतलब वह अपना पोषण स्वयं करते हैं, खाना या भोजन स्वयं बनाते हैं। ठीक है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा सिक्सटी सिक्स का ए।
क्या हो जाएगा? ए। टिक्का रोग किसमें होता है? टिक्का नामक एक रोग होता है, वह किसमें होता है? ज्वर में होता है, गन्ना में होता है, चावल में होता है या मूंगफली में होता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, जो टिक्का रोग होता है वह मूंगफली में होता है। एचआईवी द्वारा होने वाला रोग है, कैंसर है, क्षय रोग है, अतसक है या इनमें से कोई नहीं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अतसक। इसके कारण कौन सा होता है? एड्स रोग हो जाता है। और जो इसका एचआईवी का पूरा नाम क्या है? ह्यूमन इम्यूनो वायरस, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा रोग विषाणु के कारण होता है? किसके कारण होता है? विषाणु के कारण होता है। मलेरिया, यक्ष्मा, चेचक या पीलिया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो चेचक है वह विषाणु के कारण होता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सत्तर देखेंगे, किस शैवाल से आयोडीन प्राप्त होता है? ओडोगोनियम, यूलोथ्रिक्स, एक्टोकार्पस या लेमिनेरिया? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, लेमिनेरिया। क्या हो जाएगा? Laminaria. Question number seventy one देखेंगे, हाइड्रोफोबिया रोग उत्पन्न होता है विषाणु से, जीवाणु से, ईस्ट से या प्रोटोजोआ से? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विषाणु से, ठीक है। निम्नलिखित में से किसमें एंजाइम नहीं होते हैं? एंजाइम्स नहीं होते हैं विषाणु में, जीवाणु में, शैवाल में या लाइकेन में? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, विषाणु में एंजाइम्स नहीं होते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी थ्री देखेंगे, कुत्ते के काटने से जिस विषाणु के घात रोग उत्पन्न होते हैं क्या कहलाते हैं? जो कुत्ते काटते हैं उस विषा उस विषाणु के द्वारा घात रोग उत्पन्न होता है वह क्या कहलाता है? हैजा कहलाता है, पेचिश कहलाता है, मम्प्स कहलाता है या हाइड्रोफोबिया कहलाता है? इसका आंसर हो जाएगा option number D, hydrophobia. Hydrophobia में क्या होता है कि जो व्यक्ति होता है उसको मनुष्य से डर लगने लगता है, ठीक है। सार्स, सार्स क्या है? संचार प्रणाली, जीवाणु जनित रोग, कवक जनित रोग या इनमें से कोई नहीं? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, जीवाणु जनित रोग, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फाइव देखेंगे, खसरा निम्नलिखित संक्रमण के कारण होता है। जीवाणु के कारण होता है, माइक्रोप्लाज्मा के कारण होता है, विषाणु के कारण होता है या शैवाल के कारण होता है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर सी, जो खसरा है वो विषाणु के कारण होता है, ठीक है।
क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सिक्स देखेंगे, आलू में मोज़ेक रोग का कारण तत्व है, कारक तत्व है, यानी कि जो आलू है उसमें जो मोज़ेक रोग होता है उसके किसके कारण होता है? फफूंदी के कारण होता है, लाइकेन के कारण होता है, जीवाणु के कारण होता है या विषाणु के कारण होता है? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा वो बनेगा ऑप्शन नंबर डी, विषाणु के कारण ही आलू में मोज़ेक रोग होता है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी सेवन, जंतुओं में होने वाली फुट्स एंड माउथ रोग किसके कारण उत्पन्न होता है? विषाणु, प्रोटोजोआ, जीवाणु या ये सभी? तो इसका जो राइट आंसर बनेगा option number A, option number A, विषाणु के कारण, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी एट, शैवालों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? क्यूटिन की बनी होती है, काइटिन की बनी होती है, सुबेरिन की बनी होती है या सेलुलोज की बनी होती है? तो इसका आंसर बनेगा सेलुलोज। जो शैवालों की कोशिका भित्ति होती है वह सेलुलोज की बनी होती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन देखेंगे, केल्प प्राप्त होता है लाइकेन से, समुद्री शैवाल से, जलीय पौध शैवाल से या शैवालों से? जो केल्प प्राप्त होता है, केल्प प्राप्त होता है किससे होता है? ऑप्शन नंबर बी, समुद्री शैवालों से। क्वेश्चन नंबर एट्टी देखते हैं, लाल सागर का लाल रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? मांस के कारण, लाइकेन के कारण, शैवाल के कारण या जीवाणु के कारण? तो इसका जो आंसर बनेगा शैवाल के कारण, ठीक है। इनका लाल रंग शैवाल के कारण होता है। समुद्र की तली में शैवाल लगे रहते हैं, यह लाल रंग के होते हैं, इसी कारण इनका रंग समुद्र का जो पानी का रंग दिखता है लाल दिखता है। अगर अगर किससे प्राप्त होता है? शैवाल से, जीवाणु से, मॉस से या कवक से? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो अगर अगर होता है वह हमें शैवाल से प्राप्त होता है। वनस्पति विज्ञान की वह शाखा जिसके अंतर्गत कवकों का अध्ययन किया जाता है, किसका अध्ययन किया जाता है? कवकों का, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका क्या, बताइए क्या हो जाएगा इसका answer? Option number B, mycology, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट्टी थ्री देखते हैं, कवकों की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है? काइटिन व हेमिसेल्यूलोज, लिपिड्स, प्रोटीन या सेल्यूलोज की? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, काइटिन व हेमीसेल्यूलोज की बनी होती कवकों की कोशिका भित्ति। ठीक है, सभी कवक सदैव होते हैं मृतोपजीवी, परजीवी, विविध पोषी या स्वपोषी। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, विविध पोषी। क्या होते हैं? विविध पोषी। क्वेश्चन नंबर 85 देखेंगे, वृक्षों की छाल पर उगने वाले कवक कहलाते हैं जूफिलस, कोर्टिकोलस, क्रोपोफिलस या सक्सिकोलस। तो इसका आंसर हो जाएगा 85 का हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, कोर्टिकोलस। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 86, गोबर पर उगने वाले कवक कहलाते हैं साक्सिकोलस, जूफिलस, टरिकोलस या क्रोप्रोफिलस। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, क्रोप्रोफिलस। क्या हो जाएगा? क्रोफोफिलस। क्वेश्चन नंबर 87 देखते हैं, निम्न में से किसमें क्लोरोफिल नहीं होता? कवक में, शैवाल में, ब्रायोफाइट्स में या टेरिडोफाइट्स में? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कवक में क्लोरोफिल नहीं होता। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 88 देखेंगे, खाली चट्टान पर उगने वाले लाइकेन को क्या कहा जाता है? परमेलिया, सेक्सटिलिस, सेक्सिकोल्स, इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सेक्सिकोल्स। 89 देखते हैं, जापान में लोग किस लाइकेन को सब्जी के रूप में खाते हैं? रोसेल, एंडोकार्पन, परमेलिया, ये सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एंडोकार्पन्स। क्वेश्चन नंबर 90, मिर्गी की औषधि किस लाइकेन से प्राप्त होती है? रोसेल, कोनोनेरा, एंडोकार्पन्स, परमेलियम। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, परमेलिया। ठीक है, बीजों की प्रकृति किसमें उत्पन्न होती है? बीजों की जो प्रकृति होती है किसमें उत्पन्न होती है? कवक में, शैवाल में, टेरिडोफाइट्स में या ब्रायोफाइट्स में? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, टेरिडोफाइट्स में। किसमें? टेरिडोफाइट्स में। क्वेश्चन नंबर 90 देखेंगे, ये एजुला है, ये क्या है? जलीय फर्न है, कवक है, शैवाल है या लाइकेन है? तो इसका जो आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जलीय फर्न है। एजुला क्या है? जलीय फर्न है। क्वेश्चन नंबर 93 देखेंगे, निम्नलिखित में से किस किसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? यूरिया को किया जाता है, एजुला को किया जाता है, खोई को या क्लास्ट्रीडियम को किया जाता है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, एजुला जो होता है उसे हम जैव उर्वरक के रूप में भी प्रयोग करते हैं। क्वेश्चन नंबर 94, सबसे अधिक क्रोमोसोम किसमें पाए जाते हैं? टेरिडोफाइट्स में, ब्रायोफाइट्स में, मनुष्य में या हाथियों में? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, टेरिडोफाइट्स में सबसे अधिक क्रोमोसोम पाए जाते हैं या गुणसूत्र पाए जाते हैं। ठीक है, किस वर्ग के पौधों में बीज बनते हैं परंतु बीज नग्न रूप में पौधों पर लगे रहते हैं? जिम्नोस्पर्म, एंजियोस्पर्म, टेरिडोफाइट्स या ब्रायोफाइट्स? तो इसका जो आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर ए, जिम्नोस्पर्म। ठीक है, क्या बनेगा? Gymnosperm. Question number 96, silviculture वनस्पति विज्ञान की वह शाखा है जिसमें वर्णन होता है वन के विकास का, सिलिफाई पादपों का, कवकों के संवर्धन का, शैवालों के संवर्धन का। तो इसका आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर डी। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर डी, शैवालों के संवर्धन का। प्रोटीन जो कोशिका के भीतर उपयोग हो की जाती है किसके द्वारा संश्लेषित होती है? अंतःप्रद्रव्यी जालिका द्वारा, गोल्जी काय द्वारा, मुक्त राइबोसोम द्वारा या बंधक राइबोसोम द्वारा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मुक्त राइबोसोम द्वारा। क्वेश्चन नंबर 98, निम्न में बैक्टीरिया से फैलने वाला रोग है? चेचक है, तपेदिक है, मम्प्स है या पीलिया है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, जो चेचक है वह बैक्टीरिया से फैलता है। क्वेश्चन नंबर 99, मूलांकुर के अतिरिक्त पौधों के किसी भी भाग से विकसित होने वाली जड़ें कहलाती हैं। अवस्तंभ मूल, तंतुमय मूल, अपस्थानिक मूल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अपस्थानिक मूल। क्या हो जाएगा? अपस्थानिक मूल। क्वेश्चन नंबर हंड्रेड देखते हैं, मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें कहलाती हैं मूसला जड़ें, श्वसन मूल, तंतुमय मूल या अपस्थानिक मूल। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मूसला जड़ें। लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, श्वसन मूल मिलती है जूसिया में, मक्का में, पान में या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। क्या हो जाएगा? Option number A.